Hello friend, welcome to friends at preparation YouTube channel. इस चैनल पर मैं कृष्णा आपके लिए लेके आता हूं एजुकेशनल वीडियो। इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूं क्लास फिफ्थ का PT 1 का Question Paper. क्लास फिफ्थ के स्टूडेंट हैं आप और PT 1 एग्जाम की PREPARATION कर रहे हैं मैथमेटिक्स का, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाली है। आपका जो PT 1 एग्जाम है बच्चों, ये 40 मार्क्स का है और 40 मार्क्स को टू पार्ट में डिवाइड किया गया है। 30 मार्क्स का आपका रिटन एग्जाम और 10 मार्क्स का आपका ऑरल एग्जाम। ऑरल एग्जाम तो आपका ऑलरेडी हो चुका है। अब बात करते हैं रिटन एग्जाम की। तो रिटन एग्जाम आपका 30 मार्क्स का आने वाला है। ये जो पेपर है, ये जो सैंपल पेपर, Question Paper जो मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ, इसके अंदर वो सारे क्वेश्चन डिस्कस करने वाला हूँ कि किस टाइप के क्वेश्चन आपके लिए फ्रेम किए जा सकते हैं। तो बेसिकली जो आपका Question Paper है, सबसे पहले उसके अंदर नॉलेज बेस्ड क्वेश्चन होते हैं और जिसके आपके 5 मार्क्स होंगे। अंडरस्टैंडिंग की बात करें तो इसके अंदर ये 5 मार्क्स इस बेसिस पे क्वेश्चन आपके लिए फ्रेम किए जाएंगे। और उसके बाद नेक्स्ट जो है आपका एबिलिटी टू कंप्यूट, इस बेसिस पे आपकी ये 10 मार्क्स के क्वेश्चंस आएंगे। और फाइनली लास्ट में आपका प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी, जिसके लिए आपके यहाँ पे 10 मार्क्स के क्वेश्चंस क्रिएट किए जाएंगे। तो टोटल जो आपका Question Paper होगा वो 30 मार्क्स का हो जाएगा। तो सबसे पहले हम लोग डिस्कस करेंगे नॉलेज बेस्ड क्वेश्चन की। तो नॉलेज बेस्ड क्वेश्चन जो होंगे आपके 1 मार्क्स वाले क्वेश्चंस होंगे, जो कि 5 क्वेश्चन आपके होंगे 1 1 मार्क्स वाले। ये 6 क्वेश्चन इसको कट कर देते हैं, ठीक है। तो ये 5 क्वेश्चन ही आपके होंगे। तो जैसे फर्स्ट क्वेश्चन आप स्क्रीन पर आप देख सकते हो कि ये how many faces in all does a brick have dash. तो ये ब्रिक के अंदर कितने फेसेस होते हैं ये आपसे पूछा जा रहा है, तो उसके अकॉर्डिंग आपको आंसर करना है। तो जैसे आप जानते हैं जो ब्रिक होता है वो एक शेप जो होता है उसका क्यूबॉइड शेप होता है, और क्यूबॉइड शेप में आपको मालूम है नंबर ऑफ फेसेस, तो उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे आंसर में लिख सकते हो, ठीक है। उसके नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेकंड। देखो सेकंड क्वेश्चन में आपके पास 10 किलोमीटर गिवन है और 10 किलोमीटर को आपको मीटर में कन्वर्ट करना है। तो किलोमीटर को अगर आप मीटर में कन्वर्ट करना जानते हैं तो इस क्वेश्चन को बहुत इजीली आप कर पाएंगे। किलोमीटर को मीटर में कन्वर्ट करने के लिए हमें 1000 से मल्टीप्लाई करना होता है, तो आप मल्टीप्लाई करके इसका आंसर निकाल सकते हैं। नेक्स्ट सिमिलरली नेक्स्ट क्वेश्चन जो है जिसमें आपको मीटर में गिवन है, आपको किलोमीटर में कन्वर्ट करना है। तो जब भी आपके पास मीटर में वैल्यू हो और किलोमीटर में कन्वर्ट करना हो तो हमें सिंपल सा एक फार्मूला लगाना होता है, उस वैल्यू को 1000 से डिवाइड करते हैं। तो ये 5000 को 1000 से डिवाइड करोगे आपके पास आंसर आ जाएगा। फिर नेक्स्ट है आपके पास ये 2 मिनट। अब 2 मिनट को आपको सेकंड्स में कन्वर्ट करना है। तो जब भी हमें मिनट को मिनट को हमें सेकंड में कन्वर्ट करना होता है, ठीक है, तो उसके लिए हमें क्या करना होता है, जो भी वैल्यू हमारे पास है उसे मल्टीप्लाई कर लेते हैं हम 60 से। 60 से मल्टीप्लाई करेंगे हमारे पास रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप इसे कैलकुलेट कर सकते हो। फाइनल नेक्स्ट है आपके पास राइट नंबर्स इन वर्ड। अब आपको नंबर गिवन है और इस नंबर के अकॉर्डिंग आपको क्या करना है, इसका नंबर नेम लिखना है, जैसे 3527, ठीक है। तो ये नंबर में नंबर में गिवन है, आपको इसे वर्ड्स में लिख देना है। तो इस टाइप के 5 क्वेश्चंस आपके लिए फ्रेम किए जा सकते हैं। क्वेश्चन जरूरी नहीं है कि सेम यही क्वेश्चन आए, क्वेश्चन और दूसरे तरीके भी आ सकते हैं, वैल्यू चेंज किया जा सकता है।
जा सकता है। तो इसे आप प्रैक्टिस के लिए यूज कर सकते हो। हाँ, कई बार ऐसा भी होगा, जैसे ये मैंने क्वेश्चन नंबर सिक्स लिखा है यहाँ पे, तो किसी किसी क्वेश्चन में आपको और लगा के चॉइस दे दिया जाएगा, या तो आप ऊपर वाला कर लीजिए या नीचे वाला कर लीजिए, या फिर ऐसा भी हो सकता है सिक्स क्वेश्चन दे दिया जाए, आपको बोल दिया जाए एनी फाइव, तो इस टाइप से भी क्वेश्चन फ्रेम किए जा सकते हैं। तो यानी कि आपको हर तरीके से प्रैक्टिस कर लेनी है, ठीक है। तो ये तो बात हुई नॉलेज बेस्ड क्वेश्चन की। इसके बाद नेक्स्ट जो है आपका अंडरस्टैंडिंग बेस्ड क्वेश्चन है, और इसके लिए भी आपके फाइव मार्क्स होने वाले हैं, ठीक है। तो जैसे ये सिक्स क्वेश्चन है, पहले इसको समझ लेते हैं कि क्या क्वेश्चन है ये। इस क्वेश्चन में आपको एक पजल टाइप का दे रखा है, एक नंबर के बारे में पूछा जा रहा है, हु एम आई, ये नंबर कौन सा है ये आपको बताना है। तो हिंट आपको गिवन है, ए में आपसे बोला जा रहा है माई वन डिजिट इज फाइव, यानी कि जैसे कोई डिजिट कोई नंबर है, टू डिजिट का नंबर है और वन प्लेस के बारे में आपको गिवन है कि इसके वन प्लेस पे क्या डिजिट है, फाइव है। आप समझ गए होंगे, यहाँ फाइव पुट कर दोगे। नेक्स्ट बोला जा रहा है my tens digit is three and my hundred digit is two. अच्छा, अब यहाँ पे टेन प्लेस जो है इसके बारे में इंफॉर्मेशन गिवन है कि ये नंबर है, और जो हंड्रेड प्लेस है इसके बारे में भी इंफॉर्मेशन गिवन है। तो इस तरह से आप नंबर क्रिएट करके वो फाइनल आंसर जो है उसे लिख सकते हो, जिसके लिए आपको वन मार्क्स दे दिए जाएंगे। इसके बाद नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर सेवन, और क्वेश्चन नंबर सेवन जो है ये बच्चों टू मार्क्स का है, ठीक है। यानी कि इसको थोड़ा सा डिटेल में सॉल्व करके आपको दिखाना होगा। क्वेश्चन को एक बार रीड कर लेते हैं। Ram take one round of this field every day, then how many metres he run every day. अच्छा, अब रा, राम के बारे में बोला जा रहा है कि ये ये जो एक, एक तरह से एक पार्क कह लो, एक फील्ड कह लो, ये आपको दे रखा है, जिसकी डायमेंशन भी आपको दे रखी है two fifty, two fifty, two fifty, two fifty, यानी कि ये क्या हो गया, एक तरह से स्क्वायर हो गया, क्योंकि स्क्वायर में क्या होता है, ऑल साइड इक्वल होती है। तो यहाँ कुछ ऐसे है। अब ये बोला, बोला जा रहा है कि राम क्या करता है, वन राउंड इस फील्ड का हर रोज लेता है, ठीक है। तो अब आपको कैलकुलेट करना है कि पूरा जो राउंड है, यानी इसका जो पेरीमीटर है, ये आपको कैलकुलेट करके बताना है। तो आपको साइड गिवन है, साइड की जो लेंथ है ये गिवन है, और आपसे बोला जा रहा है एक तरह से पेरीमीटर कैलकुलेट करो। देखो क्वेश्चन को थोड़ा सा घुमाने के लिए, आपको परेशान करने के लिए यहाँ पेरीमीटर वर्ड यूज नहीं किया गया है। आपसे पूछा गया कि कितना डिस्टेंस ये कवर करता है राउंड लगाने में, कितना ये, कितने मीटर ये कवर करता है। तो यानी कि क्वेश्चन को थोड़ा घुमा के पूछा गया है, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे कि यहाँ पे हमें क्या करना है, पेरीमीटर कैलकुलेट करना है। तो सिंपल सा फार्मूला है, फोर मल्टीप्लाई बाय साइड बोलते हैं हम लोग, या फिर साइड मल्टीप्लाई बाय फोर भी लिख लेते हैं, ठीक है। तो आप इस क्वेश्चन को सॉल्व करोगे मल्टीप्लाई करके अपना आंसर कैलकुलेट कर सकते हो, ठीक है। तो ये तो हुआ ये आपका क्वेश्चन नंबर सेवन। उसके बाद नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर एट, ठीक है। और क्वेश्चन नंबर एट को एक बार रीड कर लेते हैं, ये क्या है क्वेश्चन। इस क्वेश्चन में आपको बोला जा रहा है draw where the hands will be. अच्छा, अब आपके पास ना ये जो क्लॉक आपको गिवन है ये ब्लैंक गिवन है, इसमें आर्म्स नहीं है, और आपको ये जो टाइम गिवन है इस टाइम के अकॉर्डिंग क्या करना है, इसे ड्रॉ करना है। तो जैसे फर्स्ट पार्ट देखो, इसमें आपको बोला जा रहा है twenty minutes past six o'clock, यानी सिक्स ओ क्लॉक होने के बाद ट्वेंटी मिनट पास्ट हो गए, यानी कि सिक्स ट्वेंटी का जो टाइम है ये आपको यहाँ पे पुट करना है। इस तरह से इसका आर्म्स को ड्रॉ कर लेना है।
अच्छा, नेक्स्ट में आपसे बोला जा रहा है ten minute to seven o'clock, यानी कि सेवन ओ क्लॉक होने में अभी टेन मिनट बाकी है, ये बोला जा रहा है। इट मीन्स ये क्या होगा टाइम सिक्स, सिक्स फिफ्टी हो जाएगा टाइम। तो सिक्स फिफ्टी का जो टाइम है वो टाइम आपको इस क्लॉक में ड्रॉ कर लेना है। तो वन वन मार्क्स के ये दोनों हैं और इस तरह से आपका ये टू मार्क्स का हो जाएगा। यानी कि अंडरस्टैंडिंग वाले जो क्वेश्चंस हैं आपके वो कितने, फर्स्ट क्वेश्चन आपका वन मार्क्स का, और उसके बाद नेक्स्ट जो क्वेश्चन नंबर सेवन था ये आपका टू मार्क्स का, और उसके बाद जो थर्ड है यानी कि क्वेश्चन नंबर एट है इस पोर्शन के अंदर वो आपका टू मार्क्स का, यानी फाइव मार्क्स का पूरा कंप्लीट हो गया ये। इसके बाद नेक्स्ट है आपका, इसके बाद एबिलिटी टू कंप्यूट, ठीक है, और इसके अंदर आपके टेन क्वेश्चन होने वाले हैं, ठीक है। एक एक करके सारे क्वेश्चन को हम लोग देखेंगे। टेन मार्क्स का टोटल पोर्शन ये आएगा। जैसे आप क्वेश्चन नंबर नाइन देखो, नाइन में आपके पास सिंपल से बोला जा रहा है इसको ऐड करो, ऐड करके अपना आंसर निकालो, बहुत ईजी है। नेक्स्ट आपको बोला जा रहा है सब्ट्रैक्ट द फॉलोइंग, तो यहाँ पे आप माइनस करके अपना आंसर निकाल लेंगे। उसके बाद नेक्स्ट बोला जा रहा है मल्टीप्लाई करो, सिंपल है, ये भी कर लोगे आप। ये आपको बोला जा रहा है कि टू मार्क्स का है, ठीक है, बहुत ईजी सा है, आप लोग इसे आसानी से कर सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट है ट्वेल्थ क्वेश्चन, और इसमें बोला जा रहा है डिवाइड द फॉलोइंग। अब ये जो नंबर है इसको डिवाइड करो, आंसर निकालो। मल्टीप्लाई और डिवाइड वाले जो क्वेश्चन है ये टू टू मार्क्स के हैं, और आपके पास एडिशन और सब्ट्रैक्शन वाला जो है ये वन वन मार्क्स के, यानी कि अभी तक आपका two plus two four plus one five, five plus one आपका सिक्स हो गया, ठीक है। तो सिक्स मार्क्स तो इधर का कवर हो गया। इसके बाद नेक्स्ट जो है आपका क्वेश्चन नंबर थर्टीन, ये आपका फोर मार्क्स का है, ठीक है। अब इसको समझ लेते हैं इसमें क्या है। यहाँ आपसे बोला जा रहा है by using the these digit two four six one build the smallest and greatest numbers. आपको ये डिजिट यूज करके आपको एक स्मॉलेस्ट नंबर क्रिएट करना है और उसके बाद ग्रेटर नंबर क्रिएट करना है। स्मॉलेस्ट में क्या करोगे, जो भी डिजिट सबसे स्मॉल नंबर होगी उसे आप आगे लिख लोगे, जैसे वन है, उसके बाद टू है, फिर फोर है, फिर सिक्स है, तो ये तो आपका स्मॉलेस्ट हो गया। अब ग्रेटर में क्या होता है, जिसकी वैल्यू सबसे ज्यादा होती है, यानी सिक्स, उसके बाद फोर, उसके बाद टू, उसके बाद वन। तो इस तरह से आप इसे कंप्लीट करोगे, हाँ, ठीक है, इस तरह से अपना आंसर निकाल सकते। तो मैंने डायरेक्ट करके दिखा दिया आपको, बट आप लोग कैसे करोगे इसे पूरा, क्योंकि ये फोर मार्क्स का क्वेश्चन है बच्चों, अगर डायरेक्ट करोगे तो टीचर हो सकता है तुम्हें वन मार्क्स या टू मार्क्स देके छोड़ देंगे, लेकिन आप लोग क्या करोगे नंबर क्रिएट करने के लिए, जैसे ये है तो इसे वन मल्टीप्लाई बाय वन थाउजेंड करोगे, फिर टू मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड करोगे, फिर उसके बाद फोर मल्टीप्लाई बाय टेन करोगे, फिर उसमें वन ऐड करोगे और इसे सॉल्व करके पूरा दिखा दोगे। इसी तरह यहाँ पे क्या करोगे, सिक्स मल्टीप्लाई बाय वन थाउजेंड करोगे, फोर मल्टी, उसके बाद नेक्स्ट है यहाँ पे लिखोगे प्लस का साइन, फोर मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड, उसके बाद टू मल्टीप्लाई बाय टेन और उसके बाद वन। जब आप डिटेल में पूरा सॉल्व करके दिखाओगे तब फोर मार्क्स मिलेंगे, शॉर्टकट में करोगे तो मार्क्स भी शॉर्टकट जैसे हो जाएंगे। तो अब यहाँ पर देख लो आपके पास ये एबिलिटी टू कंप्यूट में ये सारा जो पोर्शन है आपका ये टेन मार्क्स का हो गया, वन वन मार्क्स वाले टू क्वेश्चन, टू टू मार्क्स वाले टू क्वेश्चन और वन क्वेश्चन जो है आपका ये फोर मार्क्स का है, ठीक है। अच्छा, इसके बाद फाइनली लास्ट में जो है आपका पीएसए यानी कि प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी वाले क्वेश्चन है, और ये जो पोर्शन आपका ये भी आपका टेन मार्क्स का है। तो इसमें जो फोर्टीन क्वेश्चन है जो आपकी स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा है, इसमें आपको ये वन मार्क्स का क्वेश्चन है जिसमें आपको बोला जा रहा है one bus can carry forty eight children, how many children can be can three bus carry, यानी कि वन बस के बारे में बोला जा रहा है कि एक बस के अंदर 48 स्टूडेंट या 48 चिल्ड्रन आ रहे हैं, थ्री बस बस के बारे में बताइए। तो आप क्या करोगे, 48 को थ्री से मल्टीप्लाई करोगे, उसके अकॉर्डिंग आप आंसर लिख लोगे, ठीक है। तो जैसे आप आंसर निकालोगे, जो भी आपका आंसर आएगा, तो यहाँ पे देखो आंसर आपको दे रखा है हंड्रेड, टू हंड्रेड, थ्री हंड्रेड, तो किसके नियर अबाउट है, ठीक है, जिसके भी नियर अबाउट आपका आंसर आ रहा है आप उस पर टिक करोगे। एक्यूरेट आंसर तो नहीं आएगा, बट नियर अबाउट वाला जो भी लग रहा है उस पर टिक कर लोगे। जैसे आप इसे मल्टीप्लाई करोगे आप, तो आपके पास जो रिजल्ट आ जाएगा वो कितना आ जाएगा, 144 के करीब आज आपके पास आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो ये क्या होगा, 150 के अराउंड आपके पास कह सकते हो, ये कुछ 150 के आसपास आपका ये आंसर आ जाएगा। तो इस पर आप टिक कर दो, लेकिन आपको ये सॉल्व करके दिखाना होगा, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर 15। 15 क्वेश्चन में आपको बोला जा रहा है कि what number can you make using 357, write two number. अब ये आपके पास एक कुछ डिजिट आपको गिवन है, ठीक है। आप इससे कौन कौन से नंबर बना सकते हो, एनी टू नंबर आपको लिखना है। जैसे एक नंबर तो आप बना सकते हो 357 ही बना सकते हो, दूसरा आप क्या बना सकते हो 537 बना सकते हो, इस तरह से नेक्स्ट बना सकते हो 3735 भी बना सकते हो। इस तरह बहुत सारे नंबर्स आप क्रिएट कर सकते हो, बट क्वेश्चन में आपको बोला जा रहा है कि एनी टू नंबर आपको क्रिएट करके लिखना है। तो कोई भी दो नंबर आप लिख दोगे और आपको मार्क्स मिल जाएंगे। तो वन वन मार्क्स वाले दिए टू क्वेश्चन हो गए। उसके बाद नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 16, और 16 क्वेश्चन जो है ये टू मार्क्स का है, ठीक है। पहले क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं, इसमें क्या बोला जाए। One bus can carry 40 children, five buses can carry. अब देखो वन बस में आपको बोला जा रहा है कि 40 स्टूडेंट या 40 चिल्ड्रन आ रहे हैं, तो फाइव बस में कितने आएंगे ये आपको बताना है। तो यानी कि आप क्या करोगे, इस 40 को और 5 को क्या करोगे, मल्टीप्लाई करोगे, तो आपके पास रिजल्ट क्या आ जाएगा, 200 आ जाएगा। बस इतना सही काम है, और इसके लिए आपको टू मार्क्स मिल जाएंगे। तो कैलकुलेशन पूरा प्रॉपर दिखाना, ये जो 200 जो आपके पास रिजल्ट आएगा, ये रिजल्ट कैसे आएगा ये आपको करके भी दिखाना है भाई। ये मल्टीप्लाई जो है इसे करके दिखाना है, डायरेक्ट करोगे तो मार्क्स हो सकते हैं टू की जगह वन मार्क्स ही मिले, इसलिए कंप्लीट सोल्यूशन करके दिखाना होगा आपको, ठीक है, इस बात का ध्यान रखना। इसके बाद नेक्स्ट है सेवनटीन क्वेश्चन। सेवनटीन क्वेश्चन में आपको बोला जा रहा है कि three the sorry the price of one thousand bricks is two hundred sorry two thousand rupees. Bhajan bought three thousand bricks, how much did he pay. अच्छा, यहाँ पे क्या है, जो ये जो क्वेश्चन है आपका, तो जैसे इस क्वेश्चन में इंफॉर्मेशन आपको गिवन है कि वन थाउजेंड ब्रिक का आपको कॉस्ट गिवन है, ठीक है, वन थाउजेंड ब्रिक का कॉस्ट आपको कितना गिवन है कि रुपीज टू थाउजेंड है। अच्छा, अब क्वेश्चन में ये बोला जा रहा है कि थ्री थाउजेंड की ब्रिक्स के लिए कॉस्ट कैलकुलेट करो, वन थाउजेंड के लिए है टू थाउजेंड टू थाउजेंड रुपीज है, ठीक है। तो यानी कि अगर मैं इसे वन थाउजेंड को अगर मैं मल्टीप्लाई कर लूँ, इसे थ्री से मल्टीप्लाई करूंगा तो मेरे पास क्या आएगा, रिजल्ट आ जाएगा। तो इस टू थाउजेंड को इधर हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे थ्री से और अपना आंसर आ जाएगा। तो हमारा आंसर क्या है, तो आप कहोगे सर सिक्स थाउजेंड हमारे पास आंसर आएगा। यानी कि अगर मुझे थ्री थाउजेंड ब्रिक्स अगर परचेज करना है मुझे, तो उसके लिए मुझे पेमेंट कितना पड़, करना पड़ेगा, तो कहोगे सर रुपीज सिक्स थाउजेंड मुझे पेमेंट करना पड़ेगा। तो ये हमें सॉल्व करके दिखाना है और हमें इसके लिए मार्क्स मिल जाएंगे। फाइनली उसके बाद लास्ट में आपका ये फोर मार्क्स का क्वेश्चन है जो आपकी ये स्क्रीन पर है, जिसमें आपको बोला जा रहा है look at look at the given boat chart and answer the question that follow. अब यहाँ पे एक इंफॉर्मेशन आपको गिवन है कि यहाँ पे, और उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे आंसर करना है। जैसे इसमें बोला जा रहा है कि डबल टैकर जो, जो बोट है उसके बारे में इंफॉर्मेशन गिवन है कि इसका जो प्राइस है थर्टी रुपीज और इसमें जो ट्रिप लगा सकते हो फोर्टी फाइव मिनट ट्रिप आप लगा सकते हो। इसी तरह पैडल बोट के बारे में गिवन है कि फिफ्टीन मिनट इसका टिकट है, चार्ज है, और थर्टी मिनट्स तक आप इसमें ट्रिप लगा सकते हो। यानी कि फर्स्ट कॉलम में आपको name of the boat given है, सेकंड कॉलम में आपको टिकट प्राइस गिवन है और थर्ड में आपको ट्रिप टाइम गिवन हुआ है। ठीक है, तो पैडल बो, पैडल बोट के बाद मोटर बोट का गिवन है, उसके बाद बोट विड्थ और ये सारी इंफॉर्मेशन आपको गिवन है। अब यहाँ पे आपके पास क्या है, टू इसके पार्ट्स में क्वेश्चन पूछा जा रहा है। सबसे पहले तो आपसे पूछा जा रहा है which boat make two trip in one hour, कि कौन से ऐसे दो बोट हैं जो कि वन आवर के अंदर टू ट्रिप कंप्लीट कर लेंगे। ठीक है, तो वो आपको बताना है। तो जैसे आप ये देखो थर्टी मिनट वाले ये भी टू ट्रिप कंप्लीट कर लेगा। ठीक है, इसके बाद ये ट्वेंटी मिनट वाले जो है ये भी वन आवर के अंदर टू से ज्यादा, टू या टू से ज्यादा ट्रिप कंप्लीट कर लेगा। तो इसका आंसर आप क्या लिख सकते हो, पैडल बोट लिख सकते हो और मोटर बो, बोट आप लिख सकते हो इसके आंसर में। अच्छा, उसके बाद नेक्स्ट है इसका जो सेकंड पार्ट है जिसमें आपको बोला जा रहा है which boat may give give them the most time taking and the least money, कि कौन सा ऐसा बोट है जो कि मनी की अगर बात करें तो वो लीस्ट मनी, कम पैसे चार्ज होता है, और टाइम की बात करें तो सबसे ज्यादा टाइम वो राइड के लिए हमें देता है। ठीक है, तो उस बोट के बारे में आपको बताना है। तो जिस तरह से यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे देखो फिफ्टीन रुपीज तो बहुत लेस चार्ज है, सबसे कम चार्ज है, और फोर्टी फाइव मिनट जो है सबसे ज्यादा कह सकते हो टाइम आपको ट्रिप के लिए मिल रहे हैं। तो आप इसके आंसर में ये लिख सकते हो। तो ये जो क्वेश्चन आपका फोर मार्क्स का हो जाएगा। तो इस टाइप का आपका ये Question Paper आने वाला है। इस टाइप का सारे क्वेश्चन जो है इसकी प्रैक्टिस अच्छे से करना ताकि एग्जाम से पहले आपकी एक अच्छी प्रिपरेशन हो सके। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक जरूर करना ताकि और दूसरे बच्चों के रिकमेंडेशन में ये वीडियो आ जाए। ठीक है, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को जरूर प्रेस करो ताकि हर लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए। ठीक है, अगर कोई डाउट है, कुछ नहीं क्लियर हो रहा है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो। मेरी आईडी है at the rate mister Krishna Shah, जहां आप मुझे मैसेज करके अपने डाउट्स वगैरह मुझसे पूछ सकते हो। तो अभी के लिए bye, thanks for watching, bye bye.